कि है इसाभ नुप कुमार साद्व आह आज हम बात करें खेcket E-800 2 qo port चे क्या प्रोफिट हो सकता है ठीक है यह तेल क्यों को यदि हम जी विवर्फ कर आते ची तो यह ब्रोफिट होगा करते है तो देखिए कि इससे बरी प्रोफिट जो होगी उसमें सबसे बड़ी profit आपको क्या होगी कि आपका सबसे पहले 209 वाला जो रिचार्ज होगा free होगा थिक है 209 या 199 का जो आपका रिचार्ज होता है फ्री होगा यानी कि एक जीवी per day आपको data मिलेगा 28 था थीक है दूसरी profit ठीक है कि जीओ का सदेव आपका सदेव जो होता है कमिंग कॉल यारीकि उधर से आने वाली कॉले जो होती है सदे फिरी रहती है तृक है दूशरी बात इसमें मेसेज भी हमेशा परते रहता है और तीसरी बात कि जो आपका 909 वाला रिचार्ज होता तो इसके अलबाव आपको मिलेगा नियाटल टू जीओ पोर्ट कराने में इसके तीन चार कंडिशने अब तभी एयर टेल के सीब को जीओ में पोर्ट करा सकते हैं जब आपका एयर टेल का इंकमिंब फिरी हो और आउटगोइंग दोनों ही फिरी हो क्योंकि उसके पोर्ट के लिए एक मेसेज बैदना पड़ता है यानि कि आपको एक माहा के लिए फिर से उन्चास रुपया ला रिचार्ज कराना होगा ताकि मेसेज बेजा जाए ठीक है तो आप रिचार्ज आते हैं तो मैक्समम चार डे आपका लग सकता है ठीक है चार डे लग जाता है उस सीम को और वने में यानि कि तब तक आपका एक और शीम आप पूराना और दूसरी बात यदि आप तीन माह के अंदर में एक बार पोर्ट करा चुके हैं तो आपका आपका इस सक्सेस्फुल पोट फिर से नहीं हो पाएगा ठीक है यानि कि मैक्समिम आपका तीन माह में एक ही बार आपको पोट करा सकते हैं ठीक है इसकी सबसे बड़ी कंडिशन होती है ठीक है और यदि यदि हम बात करें तो आपका जीओ जो है जीओ अभी ततकाल में जीओ का कोई प्लाम इंकरीज नहीं हो रहा है ठीक है इसलिए से एटल के पिक्षा काफी अच्छा रहेगा और यह तेल कंपणी आपको पता ही है कि अभी घाटा 34,000 क्रों रुपय को का घाटा दिखाया था ठीक है और अभी आपका आर्वीय का इन्होंने आपका 10,000 क्रों रुपया का जो आपका इन्हो होने लिया था उसको लौटा दिया है वापस कर दिया है जो लोन था ठीक है तो और इन्होंने अभी जो आपका दिली में आपका इनकी जो ट्राय कमपनी है टेलिगुम रेगोनरेटरी Indienstri जो है उसमें इन्होंने उससे आपका इन्होंने पूछा है कि क्या हम अपनी कमपणी को बेच सकते हैं और इनकी ओर देख सकते हैं यदि आपको पूट कराना है तो करा सकते हैं और एक और खास बात कि इस समय एयर टेल का नेट अच्छी खासी चल रही है ठीक है क्योंकि जीयो का यूजर बर गया है तो आप इस बात को भी सोच दिएगा क्योंकि अभी जी उतने अच्छी खासी श्पीड नहीं दे रही है आप लोकल ओर में जैसे आपका ग्रामी अडिया में तो आप जीयो में पोट नहीं करेंगा तो बेटर है आपके लिए ठीक करना हो तो अब हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ठीक है और इसमें एक और खास्परत में बताना भूल गया कि यह जो आपका जीओ है जीओ सदेव के लिए अभी इंकमिंग फिरी है लेकिन ऐसा हमेशा के लिए नहीं होगा ठीक है इनको अभी करिब यह कहें कि पचास करोर हमारा जो जीओ के यूजर है यदि पचास करोर हो जाएंगे तो इनका इनका भी रेट बनेगा क्योंकि आप देखे होंगे कि सबसे पह ठीक है और आप यदि 49 वाले रिचार्ट से परिशान है तो कर लेजाब जीओ में ठीक है हां और आप किसी भी रिटेलर के पास जीओ के रिटेलर के पास जाके जो आपका आधार काट है आप उसे ले जाए ठीक है और उसी के ताथ आपको तुरंती आपको पोट कर देगा ठीक है और एक और खास बात आपका इसमें आपका एक भी रुपज लगने वाला नहीं लेकिन आपका रिटेलर आपसे हो सकता है five लोभ तो आपको पचास रुप्य से जादा मत योगा ठीक है फचास पका लगता धाए Max spike 50 रुप्य ठीक है इस से जादा रहीग है